इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Astin CV 10 Capsule दो दवाओं से मिलकर बना है जिसका इस्तेमाल दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने के लिए किया जाता है। यह दवा खराब कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल और ट्राइग्लिसराइड यानी कि फैट के लेवल को कम करती है। इसके अलावा यह रक्त के थक्कों के निर्माण को भी घटाता है। पेट की गड़बड़ी से बचने के लिए Astin CV 10 Capsule को भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। Dose और इलाज का समय इस बात पर निर्भर करेंगे कि आपका इलाज किस लिए किया जा रहा है। जब तक आप पूरा कोर्स पूरा न कर लें तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बेहतर महसूस होने लगा हो। लाइफस्टाइल में कम फैट की डाइट, व्यायाम और धूम्रपान न करने से इस दवा को बेहतर तरीके से काम करने में मदद मिल सकती है। मिचली, पेट दर्द, सिर दर्द और कब्ज इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट हैं। इस दवा से ब्लीडिंग का खतरा बढ़ता है, इसलिए शेविंग करने, नाखून काटने और तेज धार वाली वस्तुओं का इस्तेमाल करते समय या खलते समय यानी कि जैसे फुटबॉल, रेसलिंग, सावधानी बरतना महत्वपूर्ण है। अगर आप नोटिस करते हैं कि त्वचा पीली हो गई है, मांसपेशियों में दर्द या पेशाब गहरे रंग का आ रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको लिवर या किडनी से जुड़ी बीमारी है या आप ब्लीडिंग से पीड़ित हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारण की योजना बनी रही हैं अथवा स्तनपान करवा रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको अपनी हेल्थ केयर टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि क्योंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को प्रभावित कर सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।